Hello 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 everyone, क्या हाल है आप सभी के? सुन पा रहे हो तो एक बार मेरे को जल्दी से थम्स अप कर दो। Let us start with today session. आज हम बढ़िया बढ़िया वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के कुछ क्वेश्चंस आपके पास लेके आए हैं। इंग्लिश लैंग्वेज का बहुत बढ़िया सेशन होने वाला है। अपने फ्रेंड्स में वीडियो जरूर शेयर किया करो, सबको ज्वाइन करवा लो। Let us start with today session. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। I am pretty much sure आपको दिखना शुरू हो गया होगा। Currently there is mega off, एक ऑफर है यार, इसको आप अवेल कर सकते हो। 500 रुपीज एक्स्ट्रा ऑफ आपको मिल रहा है Sambhav Batch के अंदर। Sambhav batch is our paid batch जिसके अंदर आपकी फ्रॉम स्क्रैच CUET की तैयारी करवाई जाती है। उसमें personal counselling, CUET preparation, interview preparation, जितने भी आपके फॉर्म फिलिंग सेशन होते हैं, गाइडेंस सेशन होते हैं, सारी डिटेल्स आपको Sambhav Batch के अंदर मिलेंगी। लिंक मैंने इसका कमेंट सेक्शन में डाल रखा है। आपको कूपन कोड यूज करना है शिवरात्रि और आपको 500 रुपीज एक्स्ट्रा डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा, एक्स्ट्रा ऑफिस में मिल जाएगा। अवेल करो, कल तक ये कूपन कोड चलेगा, उसके बाद इसको हम बंद कर देंगे। ठीक है जी। Very good morning, very good morning Manisha, Vibhor, क्या हाल है? Adonis, Riya Sharma, Ranveer, Sarvesh, Saurabh, awesome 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 attendance by each and every one of you. Session को जल्दी से जल्दी सारे लाइक करो। सर हंसराज में बीकॉम ऑनर्स ईडब्ल्यूएस में कितने मार्क्स चाहिए? आधे BCom honours OBC EWS category के पर्सपेक्टिव से 720 730 प्लस लाओगे तो बहुत बहुत बेटर होने वाला है। Gaurav Roy, don't worry at all. Minimum आप 1 से 2 घंटा भी अगर आप CUET को दे रहे हो at this point of time, मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता देता हूं, minimum 2 hours if you are devoting out of your board examinations to CUET, तब भी आपकी गाड़ी अभी चल जाएगी। जब CUET खत्म होगा तो, तो डेफिनेटली हम यहाँ पे 10 से 12 घंटे की शिफ्ट लगा रहे होंगे, आपके रेगुलर लाइव क्लासेस चल रही होंगी। अभी यूट्यूब पे रेगुलर बेसिस पे जो आपकी लाइव क्लासेस चल रही है उसको देख के घबराना मत कि सुबह 10 बजे से लेकर रात को 10 बजे तक लाइव क्लासेस चलती जा रही है CUET की, मैं तो सारी अटेंड नहीं कर पा रहा, ये सर मेरे को तो इसमें समझ ही नहीं आ रहा, मैं CUET की तैयारी कैसे करूं, I am so much involve in my board examination. That is natural to happen. वो सिर्फ आपके साथ नहीं हो रहा, ऑलमोस्ट हर एक एस्पिरेंट के साथ हो रहा है। बोर्ड एग्जाम्स आपके 24 से शुरू हैं, यूपी बोर्ड के स्टूडेंट्स के शुरू ऑलरेडी हो चुके हैं, तो do not worry, at least 2 से 3 घंटे आप CUET को भी डिवोट करो तो आपका जो बेस है वो खराब नहीं होगा, वो स्ट्रांग होगा, वो स्ट्रेंथन होगा। मेरा रिकमेंडेशन बस ये रहेगा, बोर्ड एग्जामिनेशंस के एकदम बाद, जैसे आपको लगे कि यार बोर्ड एग्जामिनेशंस के दो बोर्ड के बीच में भी काफी गैप होता है, या बोर्ड एग्जामिनेशन के एकदम बाद, फिर तो यार 10 से 12 घंटे की शिफ्ट आप लगाओगे, 10 से 12 घंटे आप एक दिन में स्पेंड करोगे, तब आएगा मजा, तब हमारा CUET 100 परसेंटाइल हम एम कर सकते हैं, नॉर्थ कैंपस एम कर सकते हैं। Yes Aradhya, perfect. I think Aradhi Tiwari, ठीक है, thank you so much aesthetic world, most welcome. Hi Khushi, Diya, Neha, twentieth को हिंदी है, very good. Anshika, sir if I choose English in the filling form then in only English question will come, और इफ आई चूज हिंदी? नहीं, ऐसा नहीं है।
जो भी आपका पेपर का मीडियम है वो उससे फर्क नहीं पड़ता कि आप, अच्छा अगर आप इंग्लिश चूज कर रहे हो इन फिलिंग द फॉर्म, तो देखो यार लैंग्वेज का मीडियम से फर्क नहीं पड़ता। ऐसा हो सकता है आप इंग्लिश लैंग्वेज दे रहे हो बट आपको जो पेपर्स देने हैं अपने सब्जेक्ट के, अपने डोमेन्स के, वो हिंदी मीडियम में देने हैं। तो पहली बात ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है, ऐसा हो सकता है। दूसरी बात, जब आप फॉर्म भरते हो ना तो आपके पास एक सेक्शन आता है, जो जो आप सब्जेक्ट चूज करने वाले हो उसको किस मीडियम में आप देना चाहते हो, वो कुछ इस प्रकार से लिखा होता है, किस मीडियम से आपको वो सब्जेक्ट देना है। वो मीडियम में आप सेलेक्ट कर लो। आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हो इंग्लिश मार दो, आप हिंदी में कंफर्टेबल हो आप हिंदी लिख दो यहाँ पे, आप पंजाबी में कंफर्टेबल हो, 3 से 4 लैंग्वेजेस वहां पे दे रखी है, वो मीडियम बताता है। चलो सबसे पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। हिंदी का सिलेबस, हिंदी क्या सिलेबस, विभोर C U E T dot Samarth dot A C dot in के ऊपर जाओ, सारे सिलेबस आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, डोंट वरी एट ऑल। सारे सिलेबस डाउन वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। Yes you can fill it today Gaurav, don't worry. अभी नहीं कर रहा, जेएमआई का कोई अभी अपडेट नहीं है। इस चैनल से आप रेगुलर बेसिस पे इंग्लिश वोकैबुलरी उठा सकते हो, बहुत आपको फायदा होगा। स्केरी एस तो yes, this combination is absolutely correct. चलो भाई स्टार्ट करें। नहीं दोनों में नहीं आएगा, दोनों में नहीं आएगा अंशिका। चलो स्टार्ट करते हैं भाई। सबसे पहला क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। ये टॉपिक का नाम क्या है? ये टॉपिक है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। क्या है टॉपिक का नाम? One word substitution. A person of good understanding, knowledge and reasoning power. ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं जिसके पास गुड अंडरस्टैंडिंग नॉलेज हो, थोड़ा यार वो कॉमन सेंस लगाने में बिलीव करे, कॉमन सेंस यदि कोई व्यक्ति लगाने में बिलीव करे और उसके पास reasoning पावर हो, लॉजिकल बात बोले, reasoning के साथ काम करे, ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं? A person of good understanding, a person of good understanding, knowledge and reasoning power. Right answer is going to be intellectual, snob, literate, expert. क्या होगा भाई इसका राइट आंसर? जल्दी से बता दो सारे। Very good, very good, very good, yes yes yes, बहुत सारे स्टूडेंट्स का आंसर बिल्कुल सही है। ऐसे व्यक्ति को इंटेलेक्चुअल बोलते हैं। इंटेलेक्चुअल व्यक्ति वो होते हैं जो reasoning से बात करते हैं, reasoning लगाते हैं, अपने बातों में लॉजिक लगाते हैं और नॉलेज को अंडरस्टैंड करने में उनकी जो स्पेशलिटी है, दे आर इनहेरेंटली काफी good, very established and very good in, in understanding things. जितने भी बड़े-बड़े नोबेल प्राइज विनर्स हैं उनको इंटेलेक्चुअल बोल सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं, स्टूडेंट्स भी इंटेलेक्चुअल होते हैं, टीचर्स भी इंटेलेक्चुअल होते हैं, बट सारे नहीं। जो ये क्वालिटी एंटेल करे अपने आप के अंदर, क्या क्वालिटी है? गुड अंडरस्टैंडिंग नॉलेज होनी चाहिए, reasoning पावर अप्लाई करने में उसको सर्वश्रेष्ठ होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए reasoning कहां लगती है। Reasoning का मतलब होता है कॉमन सेंस, ठीक है जी। 17 का ए फ्रॉम अहमदाबाद बिल्कुल सही, आगे मूव ऑन करें। चलो भाई, a person who is able to use the right and the left hands equally well. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सिर्फ I want to take an admission in Jamia, CUET का फॉर्म भी आपको भरना चाहिए दिव्या, और अगर CUET के अंदर जामिया नहीं दिखा रहा तो जामिया मिल्लिया इस्लामिया का एक टेंटेटिव डेट्स और टाइमलाइन मैंने दे रखी है हमारे telegram channel पे। एक बहुत ही बढ़िया मैंने न्यूज निकाली थी ये कुछ अनऑफिशियल सोर्सेज से न्यूज आई है, उसको आप वो पर्टिकुलर न्यूज आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का ग्रुप मैंने कमेंट सेक्शन में डाल रखा है, उसको एक बार आप जाके चेकआउट करो। मैं एक बार आपको बता भी देता हूँ वो पूरी की पूरी न्यूज थी क्या, just give me a moment. तो उसमें कुछ इस प्रकार से बता रखा है, जो जामिया मिल्लिया इस्लामिया की डेट्स हैं उसका मैं एक बार नोटिफिकेशन आपको बता देता हूं, ये दिखा देता हूं आपको। ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये है जामिया मिल्लिया इस्लामिया का नोटिफिकेशन। मार्च अप्रैल में आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स ओपन होंगे, जून जुलाई में एंट्रेंस की डेट्स आ जाएंगी, मई में आपके रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाएंगे, अगस्त में आपका रिजल्ट डिक्लेयर आ जाएगा और सितंबर से आपके एडमिशन क्लोज होने के बाद क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अगेन ये प्रोबेबल है, ये एग्जैक्ट नहीं है, ये प्रोबेबल डेट्स हैं, एग्जैक्ट डेट्स नहीं है। बट हाँ, जेएमआई अपना खुद का एंट्रेंस लेने के पूरे पूरे विचार कर रहा है इस समय, ठीक है। Right answer is a person who is able to use. आपको पता है ना, वीरू शास्त्र बुद्धि जो थ्री इडियट्स का कैरेक्टर है, वो दोनों राइट हैंड और लेफ्ट हैंड दोनों यूज करता है, तो उसको बंदे को क्या बोलते हैं? Ambidextrous. Right answer is B for Bombay is absolutely right. Eighteenth का right answer is going to be ambidextrous. जो दोनों हाथ यूज करे उस व्यक्ति को क्या बोलेंगे? एम्बी। लेफ्ट हैंड से भी लिख सकता है, राइट हैंड से भी लिख सकता है, दोनों को इक्वली क्षमता में वो यूज कर सकता है। नॉर्मली जनता आपकी और मेरी जैसी मेजोरिटी की मैं बात बता रहा हूं, वो या तो राइट बहुत अच्छा यूज करती है या लेफ्ट बहुत अच्छा यूज करती है, दोनों एक साथ कभी अच्छा यूज नहीं करते। तो आपको अगर ऐसा कोई व्यक्ति मिल जाए तो जो दोनों एक साथ अच्छा बहुत यूज कर रहा हो, इसका मतलब उसको बोलेंगे ambidextrous. Albert Einstein, very good. चलो, a person who has good taste of food, जिसका यार फूड में काफी अच्छा टेस्ट हो, gourmet, curator, parasite, stoic. Right answer is a person who has good taste for food. Food के लिए काफी इंक्लिनेशन है, मतलब यार एक बात बताऊं, गुड टेस्ट फॉर फूड मतलब फूड की ना उसको थोड़ी नॉलेज है, कौन से इंग्रेडिएंट्स डल रहे हैं, कौन से मसाले डल रहे हैं, अंडर कुक्ड है, वेल कुक्ड है, ओवर कुक्ड है, ये धीमी आंच पे बनाया हुआ है, कितना टाइम इसको कुक होने में लगा। गुड टेस्ट का मतलब सिर्फ ये नहीं कि उसको टेस्ट की नॉलेज है, उसको हर एक तरीके की जो प्रोसेस है, जिसकी, जिस, अ, प्रोसेस के थ्रू वो फूड को बनाया गया, उसको उसकी सबकी नॉलेज है। उस व्यक्ति को बोलते हैं person who has good taste for food. Right answer is gourmet is right answer. Gourmet उस व्यक्ति को बोलते हैं। और ये बाकायदा एक प्रोफेशन है। रेस्टोरेंट्स के अंदर आपको पता है एक फूड इंस्पेक्टर होता है, फूड इंस्पेक्टर आता है, वो गवर्नमेंट को अपने साथ लेके आता है। तो फूड इंस्पेक्टर खुद कभी-कभी एस्टिमेट नहीं लगा पाता कि यार इनके यहाँ कुछ घपला तो नहीं हो रहा, कुछ गलत चीज तो नहीं मिलाई जा रही फूड के अंदर। तो वो गवर्नमेंट को अपने साथ लेके आता है, जो टेस्ट करके ही बता देता है कि भैया यहाँ पे सब सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई, कोई भी चीज हानिकारक नहीं है। वो स्मेल करके बता देता है कि क्या हो रहा है यहाँ पे।
Food quality, food quality assurance, food के पर्सपेक्टिव से गवर्नमेंट बहुत हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने में कि फूड की असली क्वालिटी है क्या। तो राइट आंसर इज 19 का A from Ahmedabad is absolutely right. One who studies insects life, अगर आप इंसेक्ट्स की लाइफ पढ़ते हैं, one who studies insects life, तो उस व्यक्ति को क्या बोलते हैं भाई बता दो। One who studies insects life, उस व्यक्ति को क्या बोलते हैं? One who studies insects life, botanist, entomologist, zoologist या geologist. Right answer twentieth right answer, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बी बी बी, कुछ लोग बोल रहे हैं ए, कुछ लोग बोल रहे हैं B. Very nice. One who studies insect life, right answer is going to be B for Bombay is absolutely right. Entomologist वो व्यक्ति होता है जो इंसेक्ट लाइफ पढ़ता है, right answer is B. Entomologist होता है वो व्यक्ति जो इंसेक्ट लाइफ पढ़ता है, बी इसका बिल्कुल सही आंसर है, बी बिल्कुल सही आंसर है। बॉटनी प्लांट्स है, जूलॉजिस्ट जूलॉजिस्ट जियोलॉजिस्ट ज्योग्राफी है, जूलॉजिस्ट जू एनिमल्स है, तो इंसेक्ट यहां पे सिर्फ एक है, entomologist. Right answer is B for Bombay is absolutely right. To cause troops etcetera to spread out in readiness for battle. अच्छा यार, इस पूरे के पूरे मीनिंग, एक वर्ड का मीनिंग है ये क्या? To cause troops etcetera to spread out in readiness for battle. Troops का मतलब बताऊं क्या होता है? आर्मी। अपनी आर्मी को, अपने बंदे को, अपने बंदों को बोल देना भाई इस इलाके में ऐसे फैल जाओ, इस इलाके में फैल जाओ और तैयार हो जाओ बैटल के लिए। बैटल मतलब वॉर के लिए, फाइट होने वाली है यहाँ पे बहुत तगड़ी, फैल जाओ। To cause troops etcetera to spread out in readiness for battle, इसको क्या बोलेंगे? अलाइन, कोलोकेट, डिप्लॉय, डिस्पर्स, क्या बोलेंगे भाई? Very good, very good, very good. Deploy the troops, deploy the army. Right answer is C for Calcutta, बिल्कुल सही है। देखो यार, अलाइनमेंट का तो मतलब होता है सेम लेवल पे। अलाइनमेंट मतलब क्या, आपका विजन और मेरा विजन सेम लेवल पे है, उसको बोलते हैं we are, our visions are aligned, our visions are aligned to each other, ठीक है। कोलोकेट, कोलोकेट का मतलब होता है कलेक्ट करना, डिस्पर्स का मतलब होता है बिखर जाना, डिप्लॉय का मतलब होता है ड्यूटीज असाइन करना। लिख लो यार, डिप्लॉय का यहां पे मतलब है ड्यूटीज असाइन करना। अब यहां पे किस प्रकार की ड्यूटीज असाइन करी जा रही है? अपने आर्मी को, अपने ट्रूप्स को बोला जा रहा है कि भाई इधर उधर फैल जाओ, स्प्रेड आउट हो जाओ, जिस एरिया में खतरा दिख रहा है फैल जाओ। क्यों फैल जाओ? क्यों? अब बैटल शुरू होने वाली है। Right answer is 21 C for Calcutta, deploy is absolutely right. A voice loud enough to be heard, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बहुत तेज वॉइस, जो इतनी तो तेज है यार, उसको आराम से सुना जा सकता है। A voice loud enough to be heard, आपको पता है जैसे for example, very good very good, for example अभी तक एक भी गलत नहीं हुआ, Aradhi Tiwari, very good very good. ये देखो, मैंने कुछ बोला बट क्या तुम्हें सुनाई दिया? देखो ये देखो, ध्यान से समझना, मैं कुछ बोल रहा हूं, क्या तुम्हें सुनाई दिया? ये मैंने अभी बोला बट साइलेंट में, वो, वो इनऑडिबल है। Are you able to listen to me? फिर हम क्या बोलेंगे? इनऑडिबल। नहीं सर, जो आपने बोला हमें समझ ही नहीं आया, उसको क्या बोलेंगे? इनऑडिबल। एक वॉइस इतनी लाउड है, सफिशिएंटली लाउड है कि हाँ वो सुनी तो जा सकती है, तो उसको क्या बोलेंगे? Audible is the right answer. Audible, B for Bombay is absolutely right. Audible, audible, audible is the right answer. Audible का ही ऑपोजिट होता है इनऑडिबल। जब मैं कुछ बोल रहा हूं तुम्हें बात नहीं सुनाई दे रही, ठीक है आर्यन? आर्यन ये फैमिली शो है, ये फैमिली क्लास है, यहाँ पे फैमिलीज भी देख रही होती हैं, बच्चे अपने फैमिलीज के साथ बैठ के। आर्यन बोल रहा है सर ऐसे लगा आपने गाली दी, मैं गाली क्यों दूंगा भाई, मतलब साइलेंट होकर मैं गाली दे दूंगा, ये कैसे, ये कैसे लॉजिक है? To slap with a flat object, ये, ये होने वाला है आर्यन के साथ। Slap with a flat object, swat, gnaw, hew, chop. Right answer is swat is the right answer. Swat is absolutely absolutely right. Swat is absolutely right. Swat मतलब फटाक, जब ऐसे तुम मक्खी आती है तो ऐसे मारते नहीं हो, ऐसे ये कोई ना कोई कॉपी उठाते हो या चप्पल उठाते हो और उसको मार देते हो, उसको क्या बोलते हैं? स्वॉट करना। Right answer is A. 23 A for Ahmedabad is absolutely right. ठीक है जी, राइट आंसर इज ए, बिल्कुल सही इसका आंसर है। Person is not sure of the existence of God, एक ऐसा व्यक्ति जिसको पता नहीं कि यार गॉड एग्जिस्ट करता भी है या नहीं करता। देखो यार, एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान में मानता है, थीस्ट, जो भगवान में मानता ही नहीं, वो एग्जिस्टेंस पे चैलेंज नहीं करना, वो कह रहा है मेरे, मेरा इस पे बिलीव सिस्टम नहीं है। लिख लो, वो एग्जिस्टेंस पे चैलेंज नहीं कर रहा, वो कह रहा है कि मेरा इसके ऊपर ना बिलीव सिस्टम नहीं है, मेरा भगवान के ऊपर बिलीव सिस्टम नहीं है, उसको क्या बोलेंगे? अथीस्ट। एग्नोस्टिक वो व्यक्ति है जो कहता है यार भगवान है भी, एग्जिस्टेंस का मतलब होता है, अ, लिविंग बीइंग, एग्जिस्टेंस का मतलब होता है क्या जीता जाता भगवान का जो कॉन्सेप्ट है एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, वो है भी या सिर्फ बनाया, बना रखा है लोगों ने। तो he is not sure about the particular existence of God itself. देखो यार, मानना या ना मानना वो बाद में बात आती है, पहले ये तो बताओ एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। Right answer is A. Agnostic वो व्यक्ति होता है जिसको शक है यार, अगेन नॉट श्योर का मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, उसको शक है एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड रियलिटी में एग्जिस्ट करती भी है नहीं करती। 24 ए फॉर अहमदाबाद बिल्कुल सही है। Words inscribed on tomb, words inscribed on tomb, जिसको क्या बोलते हैं भाई? टूम्ब का मतलब होता है यार एक ऐसा मॉन्यूमेंट, एक ऐसी बिल्डिंग जिसके ऊपर वर्ड्स लिखे हुए हों, एक ऐसा मॉन्यूमेंट, एक ऐसी बिल्डिंग जिसके ऊपर वर्ड्स खुदे हुए हों। वर्ड्स इंस्क्राइब्ड का मतलब खुदे हुए हैं वर्ड्स। एपिटोम, एपिटोम तो होता है हाइट, एपिटोम मतलब बेस्ट एग्जाम्पल। एपीलॉग हमने पढ़ा था यार, ये बुक की समरी होती है। Epistle, epitaph, right answer is epitaph is the right answer. जब भी आपके पास टूम के ऊपर कोई चीज इंस्क्राइब्ड हो उसको क्या बोलेंगे? Epitaph. Right answer is D.
25 D for Delhi is absolutely right. Epilogue तो एक समरी की तरह ट्रीट करते हैं Aryan, epilogue is wrong answer. 25 D for Delhi इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें भाई, सभी स्टूडेंट सेशन को लाइक करो, सेशन को लाइक कर दिया करो without even me saying it, क्योंकि सेशन को लाइक करने से आपकी लाइक वीडियोस में आता है, यूट्यूब को पता लगता है हाँ भाई स्टूडेंट का बहुत important competitive exam, CUET game changer, college admission CUET के बेसिस पे आपको मिल रहे होंगे, एग्जाम आने वाला है। तो सभी स्टूडेंट सेशन को जल्दी से जल्दी लाइक कीजिए। मर्डर ऑफ अ किंग, देखो साइड का मतलब होता है टू किल, ये मैं कई बार बता भी चुका हूं आपको। साइड का मतलब होता है किल, जैसे जेनोसाइड, जेनोसाइड मतलब mass killing of a community from a particular place. Matricide, regicide, infanticide, infanticide मतलब बच्चे की हत्या कर देना, उसको क्या बोलते हैं, इन्फेंटिसाइड। यहां पे, यहां पे murder of a king, king को बताऊं क्या बोलते हैं यार, रेजी बोलते हैं, reggie, regicide is the right answer. Matricide मतलब अपने या तो पति या पत्नी की हत्या कर देना। Right answer is B for Bombay. यहां पे ऑप्शन थोड़ा सा ये प्रॉब्लम क्रिएट करा हुआ है इसने, B for Bombay is right answer. Murder of a king, murder ही कर दिया किंग का, regicide is absolutely right, B for Bombay. A person who is absorbed in his own thoughts and feelings rather than in things outside. एक पर्सन जो बाहरी दुनिया से ज्यादा अपने ही अंदर समाया हुआ है, जो ना ज्यादा लोगों से बात करना चाहता, वो अपनी फीलिंग्स, अपने थॉट्स अपने साथ ही शेयर करना चाहता है और अपने अंदर ही रखता है, rather than expressing themselves, expressing his और her thoughts to the outside world. वो नॉन एक्सप्रेसिव इन नेचर है, वो कहता है यार ठीक है यार, जो सभी मैं फील कर रहा हूं, मेरे को ये बात अपने तक ही रखनी है, अपने थॉट्स अपने फीलिंग्स अपने तक ही रखने हैं, मेरे को दुनिया के साथ शेयर नहीं करने। तो अब्जॉर्ब करना, ऐसा कौन से व्यक्ति को बोलते हैं? रिक्लूज, इंटेलेक्चुअल, स्कॉलर। इंटेलेक्चुअल और स्कॉलर यार ऑलमोस्ट एक बात होती है। Right answer is introvert is the right answer. एक व्यक्ति जो बहुत एक्सप्रेसिव इन नेचर है वो एक्सट्रोवर्ट, एक व्यक्ति जो बहुत नॉन एक्सप्रेसिव इन नेचर है उसको क्या बोलते हैं? इंट्रोवर्ट। बी फॉर बॉम्बे बिल्कुल सही है। वन हु लैक्स नॉलेज, जिसके पास नॉलेज की कमी है, okay. One who lacks knowledge, right answer बता दो भाई जल्दी से क्या होगा। वन हु लैक्स नॉलेज मतलब यार ऐसे लोग बताऊं कौन से होते हैं, जिनको पढ़ी नहीं है, उनको लॉजिक ना लॉजिक से मतलब, उनको बस ये मतलब है जल्दी से बता दो पार्टी कहाँ है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, इनको जल्दी से बता दो बस पार्टी कहाँ है। वन हु लैक्स नॉलेज, ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं ignorant. He is ignorant about, about his surroundings. उसको अपने सराउंडिंग्स के बारे में, अपने आसपास क्या हलचल चल रही है उसके बारे में नॉलेज ही नहीं है। Right answer is 28 C for Calcutta is absolutely right. That which can not be taken और अटैक्ड बाय फोर्स, जो ना ही टेक किया जा सकता है ना ही अटैक किया जा सकता है बाय फोर्स से, उसको छीना नहीं जा सकता, अटैक नहीं किया जा सकता, उसको क्या बोलते हैं? Anarchy, autocracy, impregnable, permissible. Permissible का मतलब होता है परमिशन देना, परमिसिबल का मतलब होता है हाँ you are पर, you are permissible to enter inside this town hall, you are permissible to enter inside, to enter inside this building. मतलब परमिशन, परमिसिबल का मतलब होता है परमिशन ग्रांटेड, आपको परमिशन मिल चुकी है, ग्रांट हो चुकी है कि आप अंदर जाके काम कर सकते हो। ऑटोक्रेसी, एनार्की, ऑटोक्रेसी का मतलब क्या होता है? ऑटोक्रेसी का मतलब क्या होता है? ऑटोक्रेसी का मतलब होता है एक ऐसी, एक हो, एक तो होती है डेमोक्रेसी, एक होता है autocracy. Autocracy is run by the people, वहां पे किसी भी किंग या मिनिस्टर या पीएम या प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट की जरूरत नहीं है। Anarchy ruled by one king, impregnable is the right answer, C for Calcutta बिल्कुल सही है। Twenty ninth, which can not be taken और अटैक्ड बाय फोर्स, इम्प्रेग्नेबल उसका बिल्कुल सही आंसर है। ट्वेंटी नाइन्थ का C for Calcutta is absolutely right. जिसको छीना नहीं जा सकता, अटैक नहीं किया जा सकता, उसको बोलते हैं C for Calcutta. C for Calcutta is absolutely right. नहीं यार, इसका आंसर परमिसिबल, परमिशन ग्रांटेड होता है। इनफॉलेबल, यस, एक और बहुत बढ़िया वो है, इसका सिनोनिम लिख लो, R N, kudos to R N, R N ने बहुत अच्छा सिनोनिम बताया है, infallible, I N F A double L I B L E, infallible. 29 का सी बिल्कुल सही है, yes. Of unknown authorship, unknown authorship का मतलब कभी-कभी तुमने देखा होगा जो बुक्स होती हैं, जब तुम बुक्स को पढ़ने जाते हो, वो बुक्स का राइटर कौन है वो अननोन है, बुक्स का ऑथर कौन है वो अननोन है, बुक्स का राइटर, बुक्स का ऑथर, बुक्स का प्रोड्यूसर कौन है अननोन है। तो ऑथरशिप, इसको बोलते हैं authorship, A U T H O R, इसको क्या बोलते हैं? ऑथरशिप। ऑफ अननोन ऑथरशिप का राइट आंसर क्या होना चाहिए भाई? ये व्यक्ति को हम जानते ही नहीं, तो ये व्यक्ति एनोनिमस है। एनोनिमस का मतलब पता नहीं, गुमनाम। लिख लो, एनोनिमस का मतलब क्या होता है? गुमनाम, गुमनाम, इसका मतलब होता है anonymous. Right answer is B for Bombay is absolutely right. Incognito, anonymous, pseudo, unidentified, right answer is anonymous, इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। थर्टीएथ बी फॉर बॉम्बे सही है। A lady who remains unmarried, जो मैरी कभी नहीं करती, अनमैरिड रहती है, उस लेडी को क्या बोलते हैं भाई? जल्दी से बताओ सारे। A lady who remains unmarried, right answer is bachelor. वो व्यक्ति है जो मैन, अगर मैन रिमेन्स अनमैरिड उसको बोलेंगे बैचलर, अगर लेडी हु रिमेन्स अनमैरिड उसको बोलेंगे स्पिंस्टर। 31 का A for Ahmedabad is absolutely absolutely right. A disease that spreads over a large area, a disease, ये जब कोविड आया था बहुत वर्ड चला था। एक होता है पेंडेमिक, एक होता है एंडेमिक, एक होता है एपिडेमिक, एक होता है फोनमिक। फोनमिक तो यार it is not related to any disease. Endemic, pandemic, epidemic. देखो यार, एक डिसीज जो बहुत ही लार्ज एरिया में ऐसे फैल जाए उस डिसीज को बोलते हैं एपिडेमिक। अगर वो चीज, आ, बहुत ही बड़े कंट्री में ही, कंट्री वाइड, एक तो होता है यार एरिया, जैसे ये टाउन का एक एरिया है, एक शहर का एरिया है, एक होता है पूरी कंट्री में ही फैल गया, तो उसका एरियाज के अंदर, एरिया के अंदर अगर फैलता है तो उसको बोलते हैं एपिडेमिक, कंट्री के अंदर अगर फैलता है तो उसको बोलते हैं पेंडेमिक। समझ गए? तो एपिडेमिक मतलब कंपैरेटिवली स्मॉल एरिया के अंदर फैला है, पेंडेमिक का मतलब बहुत बड़े एरिया के अंदर फैला है। A disease that spreads over a large area, तो इसका राइट आंसर होना चाहिए epidemic. Right answer is 32 A for Ahmedabad, बिल्कुल सही है। डेड बॉडीज को बरी करने की क्या प्लेस होती है भाई? A place to bury dead bodies, catacomb, crypt. Right answer is cemetery. ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं, सिमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, CUET के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। ये हम चौथी पांचवी बार कर रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, इसको पढ़ो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Yes you are right, yes you are right, yes you are right. Cemetery बिल्कुल सही है, पर a place to bury dead body cemetery, उस उस प्लेस को क्या बोलते हैं जहां पे डेड बॉडीज दफनाई जाती हैं, बरी करी जाती हैं? Cemetery is the right answer. To die without having made a will, यार आपको पता है ना, आपको विल बना के ही जाना चाहिए। विल का मतलब अब आपकी प्रॉपर्टी किसके नाम है, अब आपका जायदाद किसके नाम है, अब आपका क्रियाक्रम कौन करेगा, आपका लास्ट इच्छा क्या है, आप क्या चाहते हो आपके डॉटर्स को, आपके सन को क्या मिलेगा, इसको क्या बोलते हैं? विल। ये सब विल का पार्ट होता है। विल मतलब my will for the belongings that will stay in this world after me. To die without having made a will का क्या मतलब होता है? मेरी इच्छा के अनुसार मेरी बिलोंगिंग्स, जिसका अभी मैं अधिकार हूं, जिसका अभी मेरे पास अधिकार है, जिसका अभी मेरे पास राइट है, मेरे जाने के बाद इस दुनिया में उसका राइट किसके पास होगा? वो आउटसाइड पर्सन भी हो सकता है, वो फैमिली पर्सन भी हो सकता है। आपको पता है रतन टाटा ने अपनी विल अपने बच्चों के नाम नहीं किसी और के नाम कर दी है, उत्तराधिकारी है उसका कोई और। तो to die without having made a will, यहां पे कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो विल साइन करे बिना, विल बनाए बिना ही मर जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? Intestate is absolutely absolutely right. Intestate बिल्कुल सही इसका आंसर है, डी फॉर दिल्ली होना चाहिए इसका राइट आंसर। भाई किस किस का ये आंसर बिल्कुल सही है? थर्टी फोर्थ का D for Delhi is absolutely right, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, good response. Intestate is absolutely right. A set of three related works by the same author. अच्छा, थ्री रिलेटेड वर्क्स मतलब part one, part two, part three, ऐसे नहीं आता इस बुक का ये पार्ट वन लॉन्च हो गया, इस बुक का ये पार्ट टू लॉन्च हो गया, इस बुक का ये पार्ट थ्री लॉन्च हो गया। और बुक्स की लैंग्वेज में लिख लो यार, इंपॉर्टेंट है, बुक्स की लैंग्वेज में इसको एक और चीज बोलते हैं, वॉल्यूम वन।
वॉल्यूम टू, इस बुक का वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू, जैसे हैरी पॉटर जो ओरिजिनल पहले आपको पता होना चाहिए, हैरी पॉटर है, गेम ऑफ थ्रोन्स, ये classic movies and classic shows हैं, ये रियलिटी में किसी नॉवल के ऊपर बेस्ड हैं। तो उसमें volume one, volume two, volume three, part one, part two, part three, part one, part two, part three normally किसी सीरीज या मूवीज के लिए यूज होता है, बुक्स के लिए वॉल्यूम यूज होता है। यहाँ पे जो वॉल्यूम्स है ना, हैरी पॉटर की कम से कम नाइन और टेन वॉल्यूम्स बन रखी है। गेम ऑफ थ्रोन्स की अप्रोक्सीमेटली जितना मेरे को याद है अप्रोक्सीमेटली टू और थ्री, टू और थ्री बन रखी हैं वॉल्यूम्स। तो ये वॉल्यूम मतलब रिलेटेड वर्क है। यहाँ पे थ्री अगर रिलेटेड वर्क हो तो उसको क्या बोलेंगे, ट्रायोलॉजी बोलेंगे भाई। ट्राई, ट्राई का मतलब क्या होता है, तीन। देखो यार, ट्राई का मतलब होता है तीन, ट्राई मींस थ्री, तो trilogy is the right answer. Thirty five A for Ahmedabad बिल्कुल सही है। Intentional destruction of racial groups, ये मैं बता चुका हूं अभी, कश्मीरी फाइल्स का एग्जांपल देता हूं कई बार मैं आपको, ये वर्ड आपको कश्मीरी फाइल्स में देखने को मिलेगा कई बार। क्या? Intentional destruction of racial groups, homicide, fratricide का मतलब होता है ब्रदर की किलिंग, रेजिसाइड होता है किंग की किलिंग, होमिसाइड होता है घर पे। होमिसाइड का मतलब एक बार मैं एग्जैक्टली बता देता हूं आपको, ये मैं आपके लिए लिख के आया हूं। होमिसाइड का मतलब यहां पे होता है killing of one person by another. Homicide मतलब किसी और व्यक्ति को मार देना, मर्डर जिसको बोलते हैं, मर्डर किलिंग उसको बोलते हैं होमिसाइड। एक व्यक्ति ने किसी और व्यक्ति को मार दिया, इन शॉर्ट मर्डर की ये बात कर रहे हैं। Intentional killing, intentional destruction of a racial group को बोलते हैं जेनोसाइड। एक कम्युनिटी एक एरिया में रिसाइड करती है, तुमने उस पूरी की पूरी कम्युनिटी को ही जड़ से उखाड़ दिया, उसको क्या बोलोगे, जेनोसाइड। 36 डी फॉर दिल्ली, जैसे कश्मीरी पंडित के साथ हुआ था according to Kashmiri files. Medical study of skin and its diseases, dermatologist. जब भी आपके स्किन में बहुत एक्ने हो जाता है, दाने जिसको बोलते हैं, फुंसी हो गई, पूरा का पूरा स्किन खराब हो रही है, रेड हो रही है, पीली हो रही है, ब्लू हो रही है, उसको क्या बोलते हैं, dermatology. Dermatologist is the right answer. Dermatology इसका बिल्कुल सही आंसर है। क्या आंसर है भाई, सब क्या लिखेंगे इसका, डर्मेटोलॉजी इसका एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें, चलो एंडोक्रिनोलॉजी भी लिख लो यार। एंडोक्रिनोलॉजी वो व्यक्ति होता है जो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स को, जैसे आपका हार्ट, जैसे आपका हार्ट, एंडोक्रिन सिस्टम एक चीज होती है यार जिसमें हार्मोन्स की स्टडी होती है, लिख लो एंडो एंडोक्रिन, सॉरी हार्ट में गलत बोल रहा हूं, एंडोक्रिन में हार्मोन्स की स्टडी होती है, हार्मोन्स की स्टडी, हार्मोन्स की स्टडी को बोलते हैं एंडोक्रिनोलॉजी। राइट आंसर इसका क्या होना चाहिए, dermatology. Medical study of skin and its diseases, dermatology is absolutely absolutely right. आगे आ जाएं, चलो भाई आगे आ जाएं। ऑर्थोपीडिक भी समझ लो। ऑर्थोपीडिक क्या होता है, स्केलेटन uh, की जो आपकी जांच पड़ताल करे, bones, joints, ligaments, tendons, muscles, इसको बोलते हैं मस्को मस्को स्केलेटन सिस्टम। लिख लो, इसको बोलते हैं मस्को स्केलेटन सिस्टम। क्या बोलते हैं? मस्को स्केलेटन सिस्टम। ऑर्थोपेडिक्स कौन होता है? मस्को स्केलेटन सिस्टम, जैसे बोन्स, बोन्स, जॉइंट्स, जॉइंट मतलब ये जैसे ये आपका हाथ ऐसे मूव कर रहा है तो यहाँ पे एक जॉइंट है, कैप है, नी कैप, जॉइंट्स, लिगामेंट्स, इनकी स्टडी करने वालों को क्या बोलते हैं? Orthopaedics. Right answer is dermatology is the right answer. ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। Something that relates to everyone in the world. भाई एक चीज जो हर एक व्यक्ति को बिलोंग करे, हर एक व्यक्ति को आ, के लिए वो बात ट्रू हो। समथिंग दैट रिलेट्स टू मतलब वो उस व्यक्ति से लिंक खा रही है, वो एक जेनरिक ट्रूथ है यार। क्या है? जनरल ट्रूथ है। ऐसी चीज को क्या बोलते हैं? Universal in nature. यूनिवर्सल मतलब दुनिया के एक कोने में नहीं, हर एक कोने में ये चीज अप्लाई होती ही होती है हर एक व्यक्ति पे। तो 38 का सी फॉर कैलकाटा बिल्कुल सही है। लीव और remove from a place considered dangerous. भाई एक आग लग गई एक बिल्डिंग में, इमेजिनेशन समझो, ये बहुत रियलिस्टिक एग्जांपल है, कई बार होगा। तो कई बार तुम जब भी इंटरनेशनल कभी तुम घूमने जाओगे फॉरेन कंट्री में और वो तुम्हें कहेंगे please dash the place right now, वो तब ऐसा बोलेंगे, वो क्या, वो क्या बोलेंगे रिमूव करने के लिए, तुम्हें कहेंगे भाई निकल जाओ इस प्लेस से, यहां पे तो बहुत खतरा होने वाला है, आग फैल गई है, धुआं है बहुत ज्यादा। तो वो क्या बोलेंगे? Please dash from a place considered dangerous, please dash, तो एक वर्ड का वो यूज करेंगे। राइट आंसर इज, कई बार आपने सिग्नल्स में देखा होगा, मूवीज में देखा होगा, right answer is evacuate. Please evacuate, evacuate मतलब खाली कर दो इस जगह को, इवैक्यूएटेड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। राइट आंसर क्या होना चाहिए? थर्टी नाइन्थ का A for Ahmedabad is absolutely right. Please evacuate this place, इस प्लेस से, इस प्लेस से बहुत डेंजर हो, हो सकता है, आपकी जान खतरे में है। Right answer is A for Ahmedabad बिल्कुल सही है। A person who possesses many talents, versatile actor, actor के लिए नॉर्मली ये बात यूज होती है, वो कॉमेडी सीन्स भी कर लेता है, वो एक्शन सीन्स भी कर लेता है, वो हर चीज कर लेता है, कॉमेडी सीन्स भी कर लेता है, एक्शन सीन्स भी कर लेता है, वो गिफ्टेड नहीं है। अब देखो यार, गिफ्टेड का मतलब या तो प्रोडिजी हो गया, अगर होता प्रोडिजी, अगर मतलब होता प्रोडिजी, प्रोडिजी का मतलब एक गिफ्टेड टैलेंट जो इनहेरेंट, जैसे नहीं होता मम्मी के पेट से तुम लेके आया वो टैलेंट, ऐसे बोलते हैं, वो होता है गिफ्टेड व्यक्ति। एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास भाई कॉमेडी, एक्शन, रोमांटिक, हर तरह के एक्शन सीन वो कर लेता है, रोमांटिक सीन वो कर लेता है, और वो सीरियस, वो सीरियस सीन वो कर लेता है, थ्रिलर वो कर लेता है। ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं? वर्सटाइल एक्टर है वो। क्या है? वर्सटाइल एक्टर। ठीक है जी, चलो वर्सटाइल एक्टर है। अब एक और हमारे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गए खत्म, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गए खत्म। अब हम नेक्स्ट चलते हैं।
हम्म, अब हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हमारे यहीं खत्म हो गए। अब let's, let's move on to the next topic. मैं स्पेलिंग्स के कुछ एरर आपके पास लेके आया हूं। Who is ready? अच्छा, सभी स्टूडेंट्स सेशन को लाइक कर दिया सबने। अभी रैपिड फायर 20 क्वेश्चन और हम करने वाले हैं, फिर इस क्लास को एंड करेंगे। शिवरात्रि 500 रुपीज एक्स्ट्रा ऑफ चल रहा है learnkaro एप्लीकेशन पे। अगर कोई बैच परचेज करने वाला है, एनरोल करने वाला है, this is the right time. इसके बाद कल हमारे पास वो ऑफ भी खत्म हो जाएगा, तो जल्दी से जाओ और उसको आप एनरोल कर सकते हो। सर मैंने टेलीग्राम पे मैसेज किया है। यस रजनीश, मेरे को आपका मैसेज दिख गया, जैसी क्लास खत्म होती है मैं करता हूँ। कल्याण भैया versatile, yes yes yes, must need sir, must need. बहुत बढ़िया। स्पेलिंग्स के 20 बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन अब हम स्टार्ट करने वाले हैं। Just give me a moment. Batch तो चालू हो चुका है, yes batch has already been started. मैं आपको बताता हूँ ना, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स अब हल्के हल्के करके एनरोल कर रहे हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता, आपका कोई भी सिलेबस छूटा नहीं है। ये मैं आपको बता देता हूं, आपका कोई भी सिलेबस छूटा नहीं है, उस बात की आप टेंशन बिल्कुल भी ना लीजिए। उसको फ्रॉम स्क्रैच, फ्रॉम स्टार्टिंग, आपके फॉर्म अभी तक अगर, अगर अभी तक आपने मेरे से चेक नहीं करवाया तो करवाओ, उसको स्क्रैच से करवाना, फ्रॉम स्टार्टिंग करवाना, ऐसा करवाना कि आपका कोई भी सिलेबस मिस ना हो, वो हमारी गारंटी रहती है, उसकी आप टेंशन ना लो जी। चलो फॉरेन की स्पेलिंग बताओ भाई, फॉरेन की स्पेलिंग, अभी बात हुई थी फॉरेन कंट्री की, F O R E I G N. नहीं आराध्य, नहीं होगा, नहीं होगा तिवारी जी, बिल्कुल नहीं होगा। चलो चलो जी चलो सर, बट क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। Neha don't worry at all, अब नेक्स्ट बैच मैं आपको बताता हूं मार्च में आएगा, मार्च थर्टीएथ के बाद आएगा नेक्स्ट बैच, तो तब तक कि आप वेट करोगे, आपका बहुत सिलेबस ऑलरेडी तब छूट चुका होगा, वो क्रैश कोर्स होगा, वो full fledged from scratch course नहीं होगा। देखो एक तो होता है क्रैश कोर्स, क्रैश कोर्स 2 महीने चलता है, एक होता है full fledged 6 month course. तो ये जो मैं आपको सिलेबस करवा रहा हूं अभी Sambhav Batch के अंदर, that is a 6 month course, वो क्रैश कोर्स नहीं है। क्रैश कोर्स मंथ की वैलिडिटी होती है 2 मंथ्स, जिसमें सिर्फ आपके CUET की प्रिपरेशन करवा देंगे, रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको दे देंगे, काम खत्म।
समझ गए? यस कर सकते हैं राजन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी जो Sambhav Batch चल रहा है उसका बेनिफिट क्या है, वो सिलेबस आपका खत्म होगा तीन महीने के अंदर अंदर। डेली लाइव क्लासेस का बैच है, 15 Physical Books आपके घर पहुंचती हैं और इसकी वैलिडिटी है 31 दिसंबर को ये बैच खत्म होगा। क्यों? इसमें काउंसलिंग ऑलरेडी इंक्लूडेड है, क्रैश कोर्सेज में काउंसलिंग इंक्लूड नहीं होती। फिर काउंसलिंग के लिए अलग से आपको अ, अलग से कोई कोर्स खरीदना पड़ता है काउंसलिंग का, जिसको बोलते हैं zero to hero counselling, personal one to one counselling, जिसमें आपके जितने भी डाउट्स हैं Delhi University, BHU, इन सबके different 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 counselling forms भी आने वाले हैं, वो भरवाए जाते हैं। क्रैश कोर्स के साथ आपको काउंसलिंग भी लेनी पड़ेगी, Sambhav Batch में काउंसलिंग ऑलरेडी इंक्लूडेड है। मॉक मिलेंगे पेड में, approximately 1000 plus mocks will be uploaded. 1 rupees batch में मॉक्स पड़े हैं सर? यस पड़े हैं, एक बार आप जाके चेकआउट करो, वो डेमो मॉक्स हैं, आप डेफिनेटली जाके देख सकते हो, no problem at all. Regular courses is always better. Yes Aryan, perfect, learnkaro application is lit. Thank you so much for all the love and appreciation. D for Delhi is the right answer. चलो स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप समझ गए, जिसकी स्पेलिंग मेजॉरिटी स्टूडेंट से गलती हुआ करती थी। ऐसे लगाता है, ऐसे लगाते हैं डॉक्टर्स और ऐसे आपकी छाती पे फिर बैक पे ले बोलते हैं लंबी लंबी सांस लो, लंबी लंबी सांस लो, उसको क्या बोलते हैं? स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप बड़ा इजी है यार, stethoscope, stethoscope. A C for Calcutta is absolutely right. Stethoscope बिल्कुल सही है भाई, सी फॉर कैलकाटा बिल्कुल सही है, स्टेथोस्कोप। आगे मूव ऑन करें। ट्यूशन, ट्यूशन जाना, ट्यूशन में तुम जाते हो, कौन कौन जाता है भाई ट्यूशन में? सीधा आंसर है T U I T I O N, T U T I O N नहीं है, ट्यूशन मतलब वही कोचिंग जिसको लेने से आप काफी डरते हो और सोचते हो हे भगवान मैंने अगर यहाँ पे 3000 रुपए स्पेंड कर दी, यहाँ पे अगर मैंने 5000 का कोर्स ले लिया तो मैं तो लुट जाऊंगा, मेरे को, मेरे तो, मेरे को तो लूट लेंगे। पढ़ाई के ऊपर इतना स्पेंड, पढ़ाई के ऊपर मैं इतना अमाउंट स्पेंड करूं, ना जी ना, ये तो इंपॉसिबल है। बोलो यस और नो, सोचता नहीं सोचता व्यक्ति। B for Bombay is absolutely right. Passenger, चलो भाई पैसेंजर, अभी बात हो, हो रही है कि आप सबके स्कूल में एक ट्रिप ऑर्गेनाइज करवाई जा रही है, उसके लिए आपको 2000 रुपीज सबमिट करने हैं। वो एक दिन की ट्रिप है, ध्यान से समझना, ये फैक्ट बता रहा हूं लाइफ का तुम्हें। वो एक दिन की ट्रिप है, 2000 रुपए स्कूल वालों ने मांगे, आप दे दोगे चुपचाप अगले दिन। पेरेंट्स के कंसेंट की तो जरूरत ही नहीं होती, तुम खुद ही साइन कर देते हो, पता है मुझे ये सब चीजें, खुद ही साइन कर देते हो और बोलते हो ये लो 2000 रुपए, मम्मी से तुमने जुगाड़ कर लिया, 2000 रुपए ले लिए। 2000 रुपए एक दिन के, तुम्हें लगता है वाह स्कूल ट्रिप दिल्ली होके आएंगे जी, यहां होके आएंगे, वहां होके आएंगे। और जब बात आती है बैच में एनरोलमेंट्स की, सर ये तो बहुत महंगा है, इसको सर सस्ता करो। सर 1 रुपीज बैच में क्या मिलेगा बस ये बता दो। उसमें आप 1 रुपीज की तरफ जाते हो और जो एक दिन का काम है उसमें आप 2000 भी खर्च करने के लिए रेडी हो। Understand the priorities in your life. Your priority at this point of time must be enabling yourself to study from scratch, अपने आप को फ्रॉम स्क्रैच तैयारी करवाना, एक प्रॉपर गाइडेंस में तैयारी करवाना। बट इसका ऑपोजिट होता है, हम एंटरटेनमेंट, डोपामीन रश, पढ़ाई से डोपामीन रश नहीं आता ना, पढ़ाई से कोई खलबली नहीं मचती दिमाग में, पढ़ाई इज अ स्लो प्रोसेस, हल्के हल्के होता है। लॉजिक समझ पा रहे हो?
यस कर सकते हैं तिवारी जी, मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख लो। सभी स्टूडेंट्स अगर समझ पा रहे हो जो मैं क्या बात बोल रहा हूं आपको, तो व्हाट्सएप मेरे को करो। जैसे रजनीश, आर्यन, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो यूट्यूब के भी लाइव क्लासेस अटेंड करते हैं और मेरे साथ पेड बैचेस में, Sambhav Batch में जुड़ चुके हैं। उनको पता है यार, आज जैसे चार क्लासेस हैं हमारी रेगुलर बेसिस पे, तीन से चार क्लासेस होती हैं। आज Symbiosis के मैं फॉर्म भरवा रहा हूं, आज Symbiosis के मैं फॉर्म भरवा रहा हूं आप सबके। तो ये फॉर्म कब भरोगे आप? Symbiosis, Narsee Monjee, Christ University, I M Indore, I M Rohtak, इन सबके फॉर्म्स रिलीज हो गए, ये कब भरोगे भाई? और इनकी गाइडेंस कौन देगा आपको, इनकी तैयारी कौन करवाएगा आपको, कहां से तैयारी करने का सोच रहे हो? ये सब दिमाग में आपके अभी तक बातें नहीं आई तो आप बहुत गलत डायरेक्शन में जा रहे हो। अपने पेरेंट्स को ये वीडियो दिखाना एक बार, उन्हें समझ आएगा चल क्या रहा है लाइफ में, ठीक है। व्हाट्सएप पर आप करते हो, मैं करता हूं आराध्य। वो पैसेंजर, पैसेंजर की स्पेलिंग बता दो भाई। चलो जी, definitely Neha, definitely Neha six three nine seven double six double two one two. अभी आप सबको स्टूडेंट्स को मैं बता देता हूं, फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है 500 का, कूपन कोड मैं आपको बता चुका हूं, फ्लैट बता रहा हूं, मतलब एक्स्ट्रा डिस्काउंट, डिस्काउंट पे भी डिस्काउंट दिए जा रहे हैं यार। इससे ज्यादा और तुम्हारे लिए क्या मैं कर सकता हूं, मुझे तो नहीं समझ आता। शिवरात्रि डिस्काउंट, सुबह से लेकर रात तक लाइव क्लासेस हैं। शिवरात्रि कूपन कोड यूज करो, आपका बहुत भला होगा, ये मेरी गारंटी है, आपको काफी बेनिफिट होगा आपके पूरी की पूरी एंट्रेंस की प्रिपरेशन में। वो एक यूनिवर्सिटी नहीं है, हर एक यूनिवर्सिटी जो आप टारगेट करने वाले हो उसमें आपको काफी फायदा होने वाला है। ये लो जी, ये दिख रहा है सबको, बोलो यस और no. Happy Shivratri, Sambhav batch 2023, use coupon code Shivratri, get 500 extra discount, extra off for your entrance exam preparations. कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे मूव ऑन करें। चलो भाई डन है। Six three nine seven double six double two one two. Passenger की स्पेलिंग क्या होती है? पैसेंजर की स्पेलिंग क्या है? अब अब आ जाओ भाई, A A A, right answer is A for Ahmedabad, बिल्कुल सही है। A for Ahmedabad, passenger is absolutely absolutely right. चलो जी, right answer is A for Ahmedabad, passenger बिल्कुल सही है। आ जाओ भाई, स्क्रिप्टो में स्क्रिप्टोरियम, स्क्रिप्टोरियम का मतलब समझो पहले, उसके बाद करेंगे। Okay Neha, got it, same to you. चलो स्क्रिप्टोरियम का मतलब समझो फिर समझेंगे। स्क्रिप्टोरियम का मतलब मैं आपके पास लेके आया हूं, लिखो इसको। स्क्रिप्टोरियम का मतलब क्या होता है जल्दी से। स्क्रिप्टोरियम, इसको क्या पढ़ते हैं? Scriptorium. Just give me a moment. इसको पढ़ते हैं स्क्रिप्टोरियम। ये एक ऐसी जगह होती है जहां पे लिखा जाता है। स्क्रिप्टोरियम का मतलब लिख लो, प्लेस फॉर राइटिंग। तुम्हारे घर पे कोई ऐसी जगह, जैसे ये ना राइटर्स, ऑथर्स, ये या कंटेंट राइटर्स, वो ऐसी जगह यूज करते हैं जहां पे एक टेबल, एक चेयर, एक ऐसा सेटअप उन्होंने बना रखा होता है एकांत में।
जहां पे वो लिखते हैं, अपने विचार प्रकट करते हैं। और ये जो वर्ड है बहुत ही पुराना है, क्योंकि पहले ना स्क्रिप्ट लिखा जाती थी। स्क्रिप्ट मतलब जैसे यार एक बात बताओ, जो हमारे पीएम स्पीच देते हैं वो एक स्क्रिप्ट होती है। जो भी कोई बहुत बड़ा नेता, जो भी एक्टर कभी बड़े स्टेज पे स्क्रिप्ट पढ़ता है, वो स्क्रिप्ट सिर्फ वो व्यक्ति नहीं लिखता, वो तो लिखता ही है, उसके अलावा उसके पीछे उसके सबॉर्डिनेट्स होते हैं, एसोसिएट्स होते हैं। तो अगर एक ऑथर, एक राइटर एक ऐसी प्ले डिसाइड कर ले जहां पे वो स्क्रिप्ट लिख रहा है, उसको बोलते हैं स्क्रिप्टोरियम। तो स्क्रिप्टोरियम मतलब स्क्रिप्ट आना चाहिए, ओरियम आना चाहिए, R I U M, right answer is B for Bombay is absolutely right. Right answer क्या होना चाहिए इसका? B for Bombay. Scriptorium इसका बिल्कुल सही आंसर है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बी फॉर बॉम्बे। सर्वेलेंस मतलब निगरानी, ऐसे नहीं लिखा होता है हॉस्पिटल्स के अंदर, होटल्स के अंदर, you are under surveillance, you are under surveillance, S U R surveillance, S U R, you are under surveillance. Logic सबको समझ आ रहा है यू आर अंडर सर्वेलेंस का क्या मतलब है? यू आर अंडर सर्वेलेंस, तो राइट आंसर बता दो भाई इसका क्या होगा जल्दी से। सर्वेलेंस मतलब निगरानी में हो, सीसीटीवी कैमरास के आसपास लिखा होता है यू आर अंडर सर्वेलेंस, आपको देखा जा रहा है, आपकी हर एक एक्शन नोट करा जा रहा है, प्लीज कोई यहाँ पे चतुरता या चालाकी ना करें, आप प्रॉब्लम में आ सकते हैं, फंस सकते हैं। उसको क्या बोलेंगे? Surveillance, S U R V E I double L A N C E, surveillance. B for Bombay is absolutely right, B for Bombay इसका बिल्कुल सही आंसर है। आगे आ जाएं, चलो जी, थर्मोमीटर, थर्मोमीटर बुखार चेक करने के लिए, टेम्परेचर बेसिकली यार बुखार नहीं, इसको बोलते हैं बॉडी टेम्परेचर। अगर ज्यादा हो टेम्परेचर या कम हो तो ये आपके दो सिम्टम्स हो सकते हैं, या तो बुखार ज्यादा है या आपका बीपी लो है, या टेम्परेचर बहुत भी डाउन नहीं होना चाहिए, एक बॉडी एवरेज टेम्परेचर मेंटेन करके चले तब आपको जीने में आसानी होगी। थर्मो, थर्मो मी डबल टी नहीं आता जी, मैमीटर, thermometer, thermo, thermo, ther, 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 right answer is T H E R M O M E T R, right answer is C for Calcutta is absolutely right. आगे आ जाए, अल्टीरियर, जैसे, जैसे नहीं होता, आ, जैसे नहीं होता इंटीरियर, वैसे ही होता है अल्टीरियर। दो चीज होती हैं, दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है इंटीरियर, इंटीरियर मतलब इंटीरियर डिजाइनिंग, इंटीरियर डिजाइनिंग मतलब लॉबी की पीओपी कैसी है, छत पे कितनी लाइट्स हैं, कितना फ्लावर, कितने कैसे पंखे लगा रखे हैं, कैसी बाउंड्री बना रखी है, पीओपी का रेंज क्या है, कितने का बना, इसको बोलते हैं इंटीरियर डिजाइनिंग। सोफा कहां रखा जाएगा। एक होता है अल्टीरियर डिजाइनिंग मतलब भारी, अल्टीरियर मतलब घर से बाहर, अल्टीरियर मतलब आउटसाइड, क्या आउटसाइड की क्या आ, वही कारीगरी है। अल्टीरियर का मतलब होता है basically existing beyond, intentionally hidden, secondary, outside क्या सजावट है, उसको बोलते हैं अल्टीरियर डिजाइन। तो इंटीरियर का ऑपोजिट क्या होता है? Ulterior. Right answer is ulterior. Right answer is D for Delhi is absolutely right. D for Delhi भाई सबका सही आंसर आया है, डी फॉर दिल्ली बिल्कुल सही है। चलो जी, रेनडियर, रेनडियर एक, एक तरह का एनिमल है। रेनडियर का मतलब लिख लो, एक तरह का क्या है, एनिमल है। इसकी स्पेलिंग बहुत बार स्टूडेंट्स गल, गल, गलत करते हैं। रेनडियर क्रिसमस के टर्म्स में एसोसिएट होता है और रेनडियर रियलिटी में एक एनिमल को, एक ये एनिमल रियलिस्टिक है, कैरेक्टर नहीं है। और ऐसे नहीं होता रेनडियर जो होता है वो क्या करते हैं, जो क्रिसमस की सांता क्लॉस की कार्ट है उसको खींचते हैं। ये स्पीशीज होती है डियर की। ये क्या है, डियर की ही स्पीशीज को बोलते हैं, डियर की स्पीशीज, डियर की स्पीशीज को बोलते हैं reindeer, R E I N D double E R, उसको क्या बोलते हैं, रेनडियर। ठीक है जी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो right answer is R E I N D double E R, A for Ahmedabad is absolutely absolutely right. चलो भाई, स्कैवेंजर, स्कैवेंजर हंट जिसको बोलते हैं, स्कैवेंजर हंट मतलब जो गंद या डिस्कार्डेड मटेरियल से कोई ना कोई रिसोर्सफुल स्क्रैप का माल जिसको बोलते हैं, स्कैवेंजर वो व्यक्ति होते हैं जो स्क्रैप ढूंढते हैं और उससे कोई ना कोई रिसोर्स बना लेते हैं, स्क्रैप ढूंढते हैं जो, समझ गए। स्क्रैप मतलब भंजार या सेकंड हैंड मटेरियल जो यूज हो गया अब हमारे किसी काम का नहीं है, उसको क्या बोलते हैं, ऐसे व्यक्ति को जो स्क्रैप की तलाश में, उनको स्कैवेंजर बोलते हैं। Scavenger, S C A V E N G A R, right answer is B for Bombay. Scavenger B for Bombay इसका बिल्कुल सही आंसर है। एक सेकंड रुक जाओ, एस सी ए वी, अच्छा okay okay okay, sorry sorry sorry, यहां पे ई नहीं है, यहां पे ई नहीं है, इसको एक बार दोबारा करेक्ट कर लो। This is not A, this is E. Scavenger D for Delhi is absolutely absolutely right, D इसका बिल्कुल सही है जी। Right answer is D for Delhi. बहुत बढ़िया यार, सबका मैसिव रिस्पॉन्स आ रहा है, D for Delhi is absolutely right. चलो जी लिखो होमवर्क, चलो इसको एक बार मैं बता देता हूं, होमवर्क क्वेश्चन भी इसको लिख लेंगे एक बार। वल्चर, ठीक है, वल्चर से इसका कोई मतलब नहीं है यार, लिख लो। पुसलोमेनियस, पुसलोमेनियस का मतलब होता है बहुत ही टिमिड व्यक्ति जिसके पास करज ना हो, लिख लो। पुसलीमेनिय, पुसलेनिमस, पुसलेनिमस लिख लो, पुसलेनिमस मतलब मैं अभी प्रोनाउंसिएशन बोलता हूं फिर आप वर्ड बताना। इसका मतलब होता है लैक ऑफ करेज दिखाना, लैक ऑफ करेज, क्या बोलते हैं, लैक ऑफ करेज। डिटर्मिनेशन नहीं है, टिमिड व्यक्ति है, कॉवर्डली व्यक्ति है, उसको, उस ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं, पुसिलेनिमे, पुसिलेनिमस, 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 पुसी P U S I, pussy ली ली ली, यार पी यू एस आई तो बिल्कुल ठीक है, डबल एल आता है, ये भी गया, ये भी गया। पिसुले, अच्छा ये एल ए ई आई कुछ नहीं होता है, L A N I M O U S, B for Bombay, आपको अब याद रहेगा ये वर्ड। पुसिलेनिमस, पुसिलेनिमस, पुसिलेनिमस का मतलब होता है लैक ऑफ करेज, टिमिड व्यक्ति, कावर्डली व्यक्ति। B for Bombay is absolutely right. आगे आ जाए क्वारल्ड, क्वारल्ड मतलब लड़ाई, क्वारल मतलब आर्ग्यूमेंट, लड़ाई भी हो सकती है, फिजिकल लड़ाई भी हो सकती है, हाथापाई भी हो सकती है, वर्बल फाइट भी हो सकती है, इसको बोलते हैं क्वारल्ड। तो क्वारल, डबल यू आता नहीं है, गया, डबल आर मुझे गलत लग रहा है, क्वारल्ड, राइट आंसर क्या होगा भाई जल्दी से बता दो, राइट आंसर, राइट आंसर। यहां पे डबल आर तो सही है, डबल एल में प्रॉब्लम है, डबल आर होता है। क्वारल की राइट स्पेलिंग क्या होती है, Q U A double R E L, तो राइट आंसर इसमें होना चाहिए C for Calcutta. Quarrelled is absolutely right, C for Calcutta बिल्कुल सही है। आगे आ जाए, चलो भाई होमवर्क क्वेश्चन लिख लो, होमवर्क एमसीक्यू 1। एक होमवर्क एमसीक्यू मैंने ये दे दिया है, एक और होमवर्क एमसीक्यू आपको देके जा रहा हूं मैं, एक और क्वेश्चनर, एक तो हो गया क्वेश्चनर और एक और होमवर्क एमसीक्यू हो गया ये वाला, इसको बोलते हैं, इसको स्पेलिंग, इसको बोलते हैं पिरहोनेस्ट, पिरहोनेस्ट, इसकी मैं आपको प्रोनाउंसिएशन बता रहा हूं, पिरहोनेस्ट। एक तो हो गया होमवर्क एमसीक्यू ये, एक हो गया होमवर्क एमसीक्यू क्वेश्चनर। क्वेश्चनर मतलब एक तरह का, अगर आपसे कोई क्वेश्चनर लिखवाए मतलब वो आपका फीडबैक जानना चाह रहा है कि भाई कैसा परफॉर्म हम कर रहे हैं। क्वेश्चनर का मतलब होता है आपसे सेट ऑफ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप आंसर दीजिए, अपने अनबायस्ड आंसर दीजिए, तो क्या होगा उनको उससे पता लगेगा किस प्रकार से हमें आ, आ, हमारा परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है। तो क्वेश्चनर बहुत ही आ, बड़े स्केल पे कंडक्ट करवाया जाता है ताकि एक फीडबैक हमें मिल पाए। अभी और स्पेलिंग्स के बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन देख रहे हो, ये सारे क्वेश्चन ये बढ़िया बढ़िया कल हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। कौन सी स्पेलिंग सही है अभी तक हमने वो किया, अब हम ये करने वाले हैं चार में से कौन सी स्पेलिंग गलत है। तो कल सुबह मेरे को टेन ए एम सारे जुड़ जाना। और आज कंटिन्यूस बेसिस पे लाइव क्लासेस कंडक्ट करवाई जा रही हैं इसी यूट्यूब चैनल पे। आपको करना क्या है, मैं आपको पूरा का पूरा स्केड्यूल दे देता हूं सारे, एक बार मेरा यार ये स्केड्यूल लिख लो। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्लासेस इंग्लिश के अटेंड कर रहे हैं, कुछ हिंदी डोमेन दे रहे होंगे। आज का स्केड्यूल लिख लो सारे जल्दी से, ये लो आज का स्केड्यूल। आपके पास टेलीग्राम ग्रुप पे भी हम पहुंचा चुके हैं, ये लो, ये लो आज का स्केड्यूल लिख लो सारे, आज का स्केड्यूल लिख लो। टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाए, इंडिया का biggest Telegram group for all the CUET aspirants. CUET 2023 live classes, live schedule of 17 Feb, English language खत्म, इसके बाद हिंदी लैंग्वेज की लाइव क्लास है, फिर डोमेन टेस्ट में हम बिजनेस स्टडीज करवा रहे हैं, बिजनेस स्टडीज खत्म होने वाली है, फिर हम इकोनॉमिक्स के साथ स्टार्ट करेंगे और फिजिकल एजुकेशन के साथ स्टार्ट करने वाले हैं आरएन। उसके बाद biology, accountancy, political science, numerical ability, reasoning, current affairs, सुबह 10 बजे से लेकर रात को 10 बजे तक रेगुलर बेसिस पे लाइव क्लासेस चल रही हैं इस यूट्यूब चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और जितने भी स्टूडेंट्स नए हैं, मैं तो रिकमेंड करूंगा Sambhav Batch की रजिस्ट्रेशन ऑन है, जल्दी से जाओ Sambhav Batch पे एनरोल करो। मिनिमम कॉस्ट पे मैक्सिमम बेनिफिट जिस समय आपको मिल रहे हैं। ये लास्ट बैच है बिफोर बोर्ड्स, इसके बाद बोर्ड्स के बाद बैच लॉन्च होंगे, वो क्रैश कोर्सेज होंगे 2 महीने के। को आप आपको देखो यार, आपको 4 से 5 महीने में तैयारी करनी है या 2 महीने में तैयारी करनी है, वो डिपेंड करता है कि आपका लेवल ऑफ कमिटमेंट कितना है।
प्रेशर लेना सीखो तभी काम बन पाएगा, अदरवाइज यार आप अकेले नहीं हो जो CUET और क्लास 12 बोर्ड एक साथ दे रहा है, हर एक व्यक्ति दे रहा है। आपको करना क्या है, वेबसाइट का लिंक मैं डाल चुका हूं। सबसे बेस्ट बैच मैं आपको रिकमेंड करता हूं Sambhav Batch विद ई बुक्स। आपका कॉस्ट भी कम पड़ेगा, बेनिफिट सारे मिलेंगे, डेली लाइव क्लासेस है, फॉर्म्स मैं आपके भरवाऊंगा। Symbiosis, Narsee Monjee, Christ University, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज हम टारगेट कर रहे हैं, नीचे जाना, यहाँ पे देखो रीड मोर, डिस्क्रिप्शन पढ़ो इसका। Symbiosis, I am Rohtak, IP, IP university, Saint Xavier's, I am Indore, I am Bodh Gaya, Christ University, BHU, JNU, Jamia Millia Islamia, Delhi University, world renowned universities हम टारगेट कर रहे हैं। इसके थ्रू आपको करना क्या है, इसकी डिटेल्स पढ़नी है। कंटेंट में जाओगे, आपके पास कुछ डेमो लेक्चर्स दे रखे हैं, यहां देखो डेमो लेक्चर्स पे क्लिक करना, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगे। 250 प्लस आपके पास वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, 400 प्लस नोट्स अवेलेबल है, 23 मॉक टेस्ट दे रखे हैं। आप एक बार जाके देखो स्ट्रक्चर ऑफ कंटेंट दिखता कैसा है। अच्छा, सभी स्टूडेंट्स को मैं एक बार दिखा देता हूं, ये फोर ट्रिपल नाइन है, इसके ऊपर अप्लाई हेयर पे क्लिक करना तो आपके पास देखो महाशिवरात्रि का शिवरात्रि कूपन कोड है, डिस्काउंट जैसे ही आप अप्लाई करोगे आपके पास 500 का कूपन कोड अप्लाई होगा, इसका प्राइस 4499। कोई बोलता है नहीं सर 15 Physical Books, आपको पता है हमारा एक Sambhav Batch है जिसमें ये 15 फिजिकल प्यारी प्यारी बुक्स आपके पास CUET स्पेसिफिक बुक्स पहुंच रही होती हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ा स्क्रॉल करो, ये सिक्स ट्रिपल नाइन का जो बैच है, सिक्स ट्रिपल नाइन में 15 बुक्स आपके साथ आती हैं, फोर ट्रिपल नाइन में बुक्स नहीं होती, उनकी पीडीएफ्स होती हैं। Sambhav Batch with 15 Physical Books six triple nine दिख रहा है। अप्लाई हेयर पे जैसे ही क्लिक करोगे, यहां पे कूपन कोड लगाना, देखो फाइव हंड्रेड रुपीज का डिस्काउंट आपके पास फ्लैट मिल गया। अब इसका प्राइस सिक्स फोर डबल नाइन हो गया। जल्दी जाओ, जल्दी जाओ, जल्दी जाओ और जल्दी से अपनी तैयारी शुरू कर दो। ऑल द बेस्ट, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट लाइव क्लास में। जो स्केड्यूल है उसको I am pretty much sure आपने देख लिया होगा। जो भी रिमेनिंग डाउट्स है एक बार आप मेरे को कमेंट करके बताओ। जल्दी मिलते हैं, ऑल द बेस्ट। यस नेहा, मैं ही भरवाऊंगा, एक बार आप बैच ज्वाइन करोगे तो आपका फॉर्म मैं भर रहा हूं फिर, ठीक है। All the best everyone, take care.